क्या दूसरी बार प्रेगनेंट है दिपिका ककर दूपट्टी से बेबी बंप चुपाया तो लोगों ने तूरंट लगा लिया अंदाजा जी हां दिपिका ककर और शोहे बिब्राइम टेलिविजन इंडास्ट्री के सबसे पसंदिदा कपल्स में से एक हैं दोनों 22 फरवरी 2018 को शादी के बंधन में बन गए थे अपनी शादी के 5 साल बाद कपल्न ने 21 जून 2023 को अपनी छोटे राजकुमार रूहान का स्वागत किया हाला कि दिपिक और शोहे बाकसर अपने फ्रांस के साथ फोटो शेयर करते दिखते हैं शोहे फिलाल जलग दिकलाजा 11 में पाते से पेच कर रहे हैं और एक प्यारी पतनी होने के नाते दिपिका कसर सेट पर अपने बेटे के साथ उनसे मिलने आती रहती हैं वैसे इस बार जब दिपिका ककड आई तो उनकी फोटोस देखा लोगों ने उनकी दूसरी प्रेगनेंसी के बारे में अटकले लगानी शुरू कर दी हाली में शोहे बिबाएम और उनकी बेटे रुहान के साथ दिपिका ककड का एक वीडियो और लाइन सामने आया वीडियो में शोहे बिब के प्यारे परिवार को जलक दिकलाजा 11 सेक के बाहर खड़े लोगों के लिए पोस देते देखा जा सकता है वीडियो में शोहिप को नीली रंग की स्वेट श्वेट में देखा जा सकता है जिससे उन्होंने काली पैंड के साथ पैया किया है शोहिप अबराईम को अपने बीटे रुहान को गोर में ले हुए विट देखा जा सकता है जो बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था हाला कि दिपिका लाल रंग के अनार कली में बेहती प्यारी लग रही थी हलके मेकप और खुले बालू ने उनके लुक में चार चान लगा दिये लेकिन अक्ट्रेस को अपने दुपट्टे को इस तरह से पिन करते हुई देखा जा सकता है कि उनका पेट धका रहे इससे नेटिजन का ध्यान और जादा खीचा और वो सोचने लगी कि क्या वो दूसी बार प्रेगनेंट तो नहीं है जैसे ही वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हुआ नेटिजन अपनी राय देने के लिए कॉमेंट सेक्शन में पहुच गए फैन्स एक्साइटेट थे क्योंकि उन्होंने अनुमान लगाया था और येकीन हो गया था कि दिपिका अपने दुपट्टी की मदद से अपने बेबी बम को ही चुपा रही है वीडियो पर रियाक्शन देते हो एक यूजर ने लिखा कि लगता है कि वापस से प्रेगनेंट है एक और यूजर ने लिखा कि वो फिर से प्रेगनेंट लग रही है त्रीस्रे ने लिखा कि ए भगवान वो प्रेगनेंट लगती है प्रेगनेंसी पर इस तरह के कई सारे क नज़राए